हेलो फ्रेंड्स, खमा घणी, welcome back to Swad Sehat. तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गाजर और हरी मिर्च के अचार की रेसिपी। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपके साथ में कई सारे अचार की रेसिपी शेयर की हैं जिनको आपने काफ़ी पसंद किया है। उम्मीद करती हूँ ये वाली अचार की रेसिपी भी आपको काफ़ी पसंद आएगी। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत लौटिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं मूली का अचार बनाना। तो मूली का अचार बनाने के लिए मैंने दो मूली ली हैं और वज़न में ये 500 ग्राम के आसपास हैं और साथ ही मैंने आठ नौ हरी मिर्च ली हैं। मूली को अच्छे से धो करके छील लिया है। अब ये जो मूली है इसको हमें कट करना है, तो आप चाहें तो इस तरीके से गोल टुकड़ों में काट लें इसको या लंबाई में कट कर लें। मैं मूली के टुकड़े काट रही हूँ लंबाई में। तो मूली को मैंने काट लिया है। इसी तरीके से हमें हरी मिर्च भी काट लेनी है थोड़े से लंबे साइज़ के टुकड़ों में। तो मूली और हरी मिर्च दोनों को मैंने काट लिया है। अब इसके अंदर हमें नमक ऐड करना है, तो मैं लगभग दो चम्मच नमक इसमें डाल रही हूँ। नमक डालने से क्या होगा, मूली के अंदर जो भी पानी है वो सारा का सारा मूली रिलीज़ कर देगी और जो भी एक्स्ट्रा पानी है मूली का वो सारा निकल जाएगा। तो नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे मूली के अंदर। तो आप ऐसे अच्छे से इसको टॉस कर लें ताकि मूली में बिल्कुल अच्छे से नमक मिक्स हो जाए। और बस अब इसको कवर करके हमें लगभग आठ नौ घंटे के लिए छोड़ देना है, या आप ओवरनाइट इसको छोड़ दें। मैं रात भर इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो मैंने पूरी रात मूली को ऐसे ही छोड़ दिया था और अब इसको चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं मूली में से काफ़ी सारा पानी निकल रहा है। मैं इसको छान करके आपको दिखाती हूँ। एक स्ट्रेनर में मूली को निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो छन जाए। तो देखिए इतना सारा पानी मूली में से निकल गया है और अब ये पानी किसी काम का नहीं है, इसको हम फेंक देंगे। अब मैं एक प्लेट ले रही हूँ, प्लेट के अंदर कॉटन का कपड़ा बिछा देंगे और इसमें मूली और हरी मिर्च को फैला देंगे। और अब ये जो हरी मिर्च और मूली है इसको हमें लगभग दो से तीन घंटे के लिए अच्छी धूप में रख देना है ताकि मूली का जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। और अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो कोई बात नहीं, आप इसको तीन चार घंटे के लिए पंखे के नीचे सुखा लें। बस इसका जो ऊपर का पानी है वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाना चाहिए। तो जब तक मूली हमारी हम धूप में रखते हैं सूखने के लिए, तब तक आइए मसाला तैयार कर लेंगे अचार के लिए। तो अचार के मसाले के लिए मैंने ग्राइंडर जार लिया है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच पीली सरसों, एक बड़ा चम्मच राई डालेंगे, एक बड़ा चम्मच सौंफ डालेंगे इसमें, एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे, साथ ही आधा छोटा चम्मच मेथी दाना डालेंगे। अब ये जो सभी साबुत मसाले हैं, इनको हम दरदरा सा पीस लेंगे। तो देखिए, इस तरीके का दरदरा मसाला हमें पीसना है। बारीक पाउडर इसका नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रख लेंगे मसाले को। इधर हमारी मूली और हरी मिर्च भी सूख गई है। मैंने इसको दो तीन घंटे अच्छी धूप में सुखा दिया था, तो बिल्कुल ऊपर का इसका जो भी पानी है वो सूख गया है। अब इसका हम अचार बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले मूली को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे जो मसाला हमने पीस करके रखा था वो, और साथ ही कुछ और मसाले भी इसमें डालेंगे। तो मैं इसमें एक चम्मच डाल रही हूँ कलौंजी। कलौंजी को मैंने पीसा नहीं है, साबुत ही डाल रही हूँ मैं इसमें। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ ही दो छोटे चम्मच इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो हल्दी और लाल मिर्च डालने से अचार का कलर और टेस्ट दोनों ही बहुत बढ़ जाएगा। साथ ही मैं इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हमने इसमें पहले डाला था दो चम्मच, तो नमक का जो टेस्ट है वो मूली में अभी भी है, तो इसमें थोड़ा सा नमक मैंने और ऐड किया है। साथ ही आप टेस्ट कर लें, अगर आपको नमक थोड़ा कम लगे तो आप और ऐड कर दें इसमें। और इसमें मैं तीन चम्मच विनेगर डाल रही हूँ। अगर आपके पास में विनेगर नहीं है तो आप चार नींबू का रस इसमें डाल दें। विनेगर या नींबू का रस जो भी आप डाल रहे हैं उससे अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ेगी। ये हमारे अचार में प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। और बस सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले मिक्स हो गए हैं। अब इसके अंदर हम तेल ऐड करेंगे। तो एक पैन के अंदर मैं ले रही हूँ आधा कप सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल में धुआँ उठने लगे तब तक हमें तेल गर्म करना है, और जब तेल में से धुआँ उठने लगे तब गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है। अब तेल को हमें एकदम ठंडा होने देना है, और जब तेल एकदम ठंडा हो जाए तो अब इसको आप अचार के अंदर डाल दें और अच्छे से मिक्स कर दें। तो मैंने अभी इसमें थोड़ा ही तेल डाला है, मैं बाद में इसमें और तेल ऐड करूँगी, क्योंकि सरसों का जो तेल है वही हमारे अचार को लंबे टाइम तक प्रिजर्व करेगा। तो तेल आप हमेशा अचार में इतना डालें कि जो अचार है वो बिल्कुल तेल के अंदर डूबा हुआ रहे, यानी कि तेल की जो लेयर है वो अचार के ऊपर तक रहनी चाहिए। तेल जब तक अचार के ऊपर तक रहेगा आपका अचार लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होगा। तो मैंने क्योंकि अभी इसमें थोड़ा ही तेल डाला है, बाद में मैं इसमें और ऐड कर दूँगी। बस अब इस अचार को आप किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल करके रख दीजिए। कांच का कंटेनर है तो उसमें डाल दें, फूड ग्रेड अगर प्लास्टिक कंटेनर है तो आप उसमें भी डाल सकते हैं। और अचार को आप दो तीन दिन, दिन में एक या दो बार हिला दें और दो तीन दिन के अंदर ये अचार जो है प्रिपेयर हो जाएगा, खाने के लिए तैयार हो जाएगा। और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स ये अचार पराठों के साथ में, पूड़ी के साथ में, रोटी के साथ में।
ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी आप। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.